नमस्कार, मैं सुभाष पिमोली हिमतरंग के विशेष एपिसोड में आज हम मुलाकात करेंगे अपने थराली के लोकप्रिय विधायक भूपाल राम टम्टा जी से। आइए चलते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं।
सबसे पहले तो मैं हिमतरंग का हृदय से धन्यवाद करना चाहता हूँ। और जहाँ तक 2024 लोकसभा चुनाव की बात आपने कही है तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी ने 2014 से लेकर के 2024 तक जो पहली बार जब निर्वाचित होकर के आए थे 2014 में और दोबारा 2019 में जब हम निर्वाचित होकर के केंद्र में सरकार बनी थी, तो मैं ये कह सकता हूँ कि सौभाग्य है हम सबका, इस देशवासियों का, कि इस देश का नेतृत्व हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने जब 2014 में कमान संभाली तो एक एक भावना के तहत, एक संकल्प के तहत उन्होंने एक नारा दिया था, सबका साथ सबका विकास। और आज इन 10 सालों में हम ये कह सकते हैं कि उसमें जो एक कड़ी 2019 में उन्होंने जोड़ी थी कि सबका विश्वास, तो जो 2014 से 2019 के बीच जो उन्होंने इस नारे को, जो उन्होंने अपनी मन की जो सेवा संकल्प को उन्होंने इन नारों के पीछे जो दिखाया था, उसके पीछे उनका ध्येय क्या था, उनका मंतव्य क्या था, ये हमने उन पाँच सालों में देखा। और 2019 के बाद 2024 तक विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से जो उनका लक्ष्य था, निचले पायदान पर रहने वाला व्यक्ति, ज़रूरतमंद व्यक्ति, जिसकी पहुंच नहीं है, जिसको जिसके लिए उन्होंने ये संकल्प लिया था, मैं ये कह सकता हूँ कि आज उस कड़ी में एक जो उन्होंने शब्द और जोड़ा था कि सबका विश्वास, तो मैं ये कह सकता हूँ कि इन दस सालों में जो उनका सेवा का संकल्प था, जो विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से जो गरीबों के लिए जो योजनाएं उन्होंने स्वच्छ भारत से लेकर के जल जीवन मिशन तक, मैं ये कह सकता हूँ कि पर्यटन क्षेत्र में विशेष रूप से मैंने अपने जो हमारा यहाँ का विषम भौगोलिक क्षेत्र है, जो मैंने यहाँ के लोगों की असुविधाएं, जो हम लोगों की समस्याएं थी, उसके एक एक बिंदुओं पर जिस प्रकार के हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने चिंतन कर करके उनको धरातल पर निकाल करके गरीब कल्याण की योजनाओं के माध्यम से जिस प्रकार के लोगों के जीवन स्तर पर मैं ये कह सकता हूँ कि जब यदा कदा कहीं बीमार हो जाता था, किसी की चट्टान गिरने, चट्टान से गिरने से कहीं पर कोई आकस्मिक इस प्रकार की घटनाएं घटने से पहाड़ में तो उपचार के लिए बहुत बड़ी समस्या हमारे पहाड़ में होती थी, क्योंकि यहाँ पर मैं जानता हूँ कि लोगों का जीवन स्तर इस प्रकार का नहीं है। खेती से, छोटे-छोटे कामों से वो अपनी आजीविका को चलाते हैं। कुछ हमारे क्षेत्र के जो लोग सेना में रहते हैं, देश की सेवा में रहते हैं, वहाँ पर हमारी आर्थिकी बनी रहती है। लेकिन इस बात की भी उन्होंने चिंता की। पाँच लाख तक का निःशुल्क इलाज की उन्होंने व्यवस्था की आयुष्मान कार्ड के माध्यम से। किसके पास छत नहीं है, किसके पास मकान नहीं है, प्रधानमंत्री आवास के माध्यम से उन्होंने इस बात की वो की। किसान सम्मान निधि हो, जनधन खाते के माध्यम से आज सीधा हर प्रकार के, चाहे वो कोई सी भी राशि है, वो सीधे खाते में आ रही है। तो मैं कह सकता हूँ आज के इन दस सालों में पूरे देशवासियों का जो विश्वास बढ़ा है, आज इस चुनाव में मैंने जो देखा है अभी तक का, आज चुनाव भारतीय जनता पार्टी नहीं लड़ रही है, बल्कि इस देश का एक एक नागरिक, हमारी मातृशक्ति इस चुनाव को लड़ रही है, हमारा युवा इस चुनाव को लड़ रहा है, हमारा व्यापारी इस चुनाव को लड़ रहा है, और हमारी भारतीय जनता पार्टी के लोग इस बात को देख करके बहुत हम, मैं कह सकता हूँ कि मुझे इस प्रकार की खुशी हुई है कि मैं भी आज इस कालखंड में मुझे अपने क्षेत्र की सेवा का मौका मिला है। इसके
ये विधायक कि 2024 का जो चुनाव है वो मुख्य रूप से टक्कर का चुनाव माना जा रहा है, जो कि गढ़वाल लोकसभा, मुख्य रूप से गढ़वाल लोक, और जगह bjp मजबूत है, लेकिन केवल गढ़वाल लोकसभा क्षेत्र ऐसा है जहां पर सभी पूरे देश भर की निगाहें भी हैं और टक्कर का मान। आप किस रूप में देखते हैं इसे?
जहाँ तक गढ़वाल लोकसभा संसदीय क्षेत्र की आपने बात रखी, तो मैं नहीं समझता कि इस प्रकार की कोई, मैंने अभी तक इस प्रकार की कोई बात देखी होगी। निश्चित रूप से हर दल की अपनी अपनी बातें होती हैं, उनका अपना अपना तर्क होते हैं, लेकिन हमारे पास बहुत कुछ है। हम, हम नहीं कह रहे आज इस बात को, इस बात को आज हमारे क्षेत्र के लोग कह रहे हैं, हमारी मातृशक्ति कहती है, हमारा युवा इस बात को कह रहा है, हमारा बुजुर्ग इस बात को कह रहा है। और आज तो मैं कह रहा हूँ कि पूरा, मैं तो गढ़वाल की बात नहीं कर रहा हूँ, देश की बात नहीं कर रहा हूँ, आज तो पूरे विश्व में इस प्रकार का एक वातावरण बना है, इस प्रकार का वातावरण बना कि मैं ये कह सकता हूँ कि जो चार जून को परिणाम जब निकलेंगे तो जो भारतीय जनता पार्टी का हम सबका सोचना था कि अब की बार चार सौ पार, तो निश्चित रूप से ये लक्ष्य हम प्राप्त करेंगे।
अच्छा, बड़े-बड़े नेता congress के को पार्टी को छोड़ करके भाजपा में शामिल हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं क्या कार्यकर्ताओं के मन में भी इस तरह का है कि जो बड़े नेता बाहर से आ रहे हैं और पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं, तो इससे कोई असर पड़ रहा है पार्टी पे, या वो भी मजबूती के साथ पार्टी के साथ काम करेंगे?
बिल्कुल निश्चित रूप से हमारा परिवार है और मैं ये समझता हूँ कि जो हम हमारे परिवार में शामिल हो रहे हैं, हम उनका भी हृदय से स्वागत कर रहे हैं। और ये भारतीय जनता पार्टी का एक, मैं समझता हूँ कि इस परिवार का एक वैचारिक वो भी रहा है। हमारे हमारे मन में कभी इस प्रकार की बात नहीं आ रही और सब लोग हम मिलजुल करके जो लोग आ रहे हैं प्रभावित होकर के आ रहे हैं। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी की कार्यशैली से प्रभावित, उनके कामों से, हमारे मुख्यमंत्री जी की कार्यशैली से प्रभावित होकर के हम लोगों में हमारे साथ जुड़ रहे हैं, हम उनका भी स्वागत करें। इस प्रकार का कोई भी अंतर्विरोध आज हमारे साथ जुड़ने वालों के प्रति न हम मन में है और पूरा सहयोग आज हमने तो यहाँ तक की व्यवस्था की है कि जो हमारे नए लोग पार्टी में जुड़े हैं उनको भी समान रूप से उनको दायित्व और समान रूप से उनको जिम्मेदारी दी जा रही है।
जो वर्तमान में पिंडर घाटी की जो समस्याएं हैं वो ऐसी कौन-कौन सी समस्याएं हैं जिसको आपको लगता है कि वो पूरी होनी चाहिए?
मैं तो सौभाग्यशाली समझता हूँ अपने को कि आज ढाई साल का कार्यकाल हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी का हुआ है और जब पहली बार उनको छः महीने का कार्यकाल मिला था तब एक लोगों के मन में एक भाव था यहाँ कि एक बार यहाँ एक दल की सरकार आती है और दूसरी बार दूसरे दल की सरकार आती है। उन्होंने छः महीने में अपने को इस प्रकार से स्थापित किया, जनता के बीच उन्होंने अपनी भावनाओं को, अपने सेवा संकल्प को उन्होंने इस प्रकार से रखा कि आप सब लोग इस बात के गवाह हैं कि प्रचंड बहुमत के साथ 2022 में फिर हमारी सरकार बनी है। लोगों ने हम पर भरोसा जताया है, लोगों ने हमें जो काम थे हमारे, उस काम को पूरा करने के लिए हमें फिर से अपना समर्थन दिया। और आज जहाँ तक मेरी विधानसभा थराली विधानसभा की मैं बात कर रहा हूँ तो मैं सौभाग्यशाली समझता हूँ कि मैंने इन दो सालों के कार्यकाल में जहाँ इकतीस सड़कों की स्वीकृति प्रथम चरण के रूप में, कुछ कटिंग के रूप में जारी हुई है, वहीं चौदह पुलों की स्वीकृति वर्ल्ड बैंक के माध्यम से हुई है, चार सड़कों पर चालीस करोड़ की डामरीकरण की स्वीकृति हुई है, बारह जो सड़कें हमारी पीएम जसवाई के से हमारी पीडब्ल्यूडी में आई है उनमें पच्चीस तीस करोड़ रुपए की स्वीकृति हम वन टाइम मेंटेनेंस के अंतर्गत मिली है। बहुत सारी ऐसी घोषणाएं हुई हैं इस क्षेत्र में। अभी आगामी राजजात है 2026 में जो आगामी राजजात होगी उसके लिए विस्तृत कार्य योजना की स्वीकृति माननीय मुख्यमंत्री जी ने कर दी है। हमारे स्कूलों का मामला हो, हमारे हेलीपैड की स्वीकृति का मामला हो, हमारे बहुत सारे ऐसे विकास के काम हैं। अभी हाल ही में उन्होंने जो हमारे चारों विकास खंडों में जो गौ सदन की, गौ संरक्षण केंद्र की घोषणा की है। हमारे टूरिज्म की दृष्टि से उन्होंने यहाँ पर हमारा सुपताल, झलताल, ब्रह्मताल से लेकर के उसकी उन्होंने कार्य योजना की स्वीकृति प्रदान की है। अनगिनत ऐसे कार्यों की लगभग लगभग तीस स्वीकृतियाँ उनके द्वारा जारी की गई हैं। मैं ये समझता हूँ कि मैं अपने को सौभाग्यशाली समझता हूँ कि जब भी मैं माननीय मुख्यमंत्री जी पर इस क्षेत्र की समस्याओं के लिए, यहाँ के विकास के लिए, यहाँ की दीर्घकालिक योजनाओं के लिए मैं जब जब भी माननीय मुख्यमंत्री जी पर गया, निश्चित रूप से उनका आशीर्वाद थराली विधानसभा को मिला है। और आगे भी मैं अपने क्षेत्रवासियों को आज मुझे ये भरोसा है कि भारतीय जनता पार्टी का केवल एक ही लक्ष्य है, एक ही सोच है कि हम अपने क्षेत्रवासियों के प्रति जो वादा करते हैं, जो हमारा संकल्प है, उस संकल्प को हम शत प्रतिशत पूरा करने का हमारा प्रयास रहता है। और मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं आज हम जो कहते हैं अगर वो करते हैं तो निश्चित रूप से लोगों का हम पर भरोसा भी बढ़ा है। इस वजह से मैं नहीं समझता हूँ कि आज हमें कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन कोई विपक्ष में मुझे यहाँ नज़र नहीं आता है।
सर, बलूनी जी कितने मतों से जीत हासिल करी?
हमारा लक्ष्य तो अब की बात पाँच लाख से ऊपर का है और निश्चित रूप से हम इस लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। हम देख रहे हैं, आप भी देख रहे होंगे, सभी लोग इस बात को मूल्यांकन कर रहे होंगे, लेकिन आज जहां एक ओर हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, जहां हमारे पास हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय पुष्कर धामी जी हैं, वहीं हमारे जो सांसद प्रत्याशी हैं आदरणीय श्री anilbaluni जी, अपने आप में एक बड़ा चेहरा है। और मैंने उनके चेहरे को आज से नहीं, बहुत पहले से इस बात से महसूस किया है कि उनकी इस पहाड़ के प्रति एक चिंता रही है, पहाड़ के विकास के प्रति, पहाड़ की समस्याओं के प्रति उनका एक गहन चिंतन रहा है। और हम सौभाग्यशाली हैं कि जिस दिन चार जून के बाद उन्होंने खुद हमसे कहा कि उन्नीस तारीख तक आपको प्रयास करना है, उन्नीस के बाद anilbaluni की जिम्मेदारी है क्षेत्र के लिए, तो ये हम सब लोगों का सौभाग्य की बात है।